हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। Cooking with kiran channel में आपका welcome है। आज मैं आपको कढ़ी बनाना बताने जा रही हूँ, चलिए देखते हैं।
कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी बेसन लिया है। हम सबसे पहले पकौड़े बनाएंगे। उसमें मैंने यहाँ पर वन फोर्थ ये स्पून से है मैंने Baking soda लिया है और आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन और थोड़ी सी हल्दी और आधा चम्मच नमक लिया है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैं थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर, मैंने लगभग एक कटोरी के लगभग पानी लिया है और इसे हम एक अच्छा सा, बहुत हमें इसे पता नहीं, थोड़ा सा अभी मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से इसे हमें पकौड़े के लिए तैयार करना है। ये पकौड़े का बैटर हमारा कुछ इस तरह से तैयार हो गया। मैंने एक कटोरी बेसन लिया था, लगभग उसमें एक कटोरी के लगभग पानी भी लग गया है। हमें इतना ही इसे थिक रखना है। हमने गैस पर एक कढ़ाई रखी है और उसमें तेल डालकर गरम कर लिया है। अब हम आइए अपने पकौड़ों को फ्राई करते हैं। पकौड़े हम एकदम ऐसे इस तरह से जितना साइज़ का आपको चाहिए उस तरह से हम डालेंगे। सेप चाहे जो भी होगा, कोई उसे दिक्कत नहीं है, पर ये पकौड़े हमारे बहुत सॉफ्ट बनेंगे। इसे हम मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। अब ये देखिए, हम अपने पकौड़ों को एक बार ऐसे पलट लेते हैं। पलट के इसे भी हम गोल्डन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। पकौड़े हमारे एकदम बिल्कुल गोल्डन हो चुके हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये पकौड़े हमारे तलकर तैयार हो गए हैं। इसी तरह से हम दूसरा अपना बैच भी तलकर तैयार कर लेते हैं। पकौड़े हमारे बनकर तैयार हैं। ये देखिए, इसमें कितने सारे एयर पॉकेट हैं और कितने सॉफ्ट बने हुए हैं। अगर इन पकौड़ों में आप चाहें तो प्याज के पकौड़े या पालक के पकौड़े या मेथी के भी पकौड़े बना के डाल सकते हैं, पर मुझे सादा ही अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर सादा ही पकौड़े बनाए हैं। यहाँ पर मैंने लगभग एक कटोरी दही लिया है। दही हमारी खट्टी है, इसे हम थोड़ा अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। और यहाँ पर मैं दो बड़े चम्मच बेसन डाल रही हूँ। यहाँ पे मैं चार लोगों के लिए कढ़ी बना रही हूँ, इसलिए दो बड़े चम्मच बेसन ले रही हूँ। और आप जितने लोगों के लिए बनाएं उस हिसाब से इसमें बेसन ऐड करें। और ये नमक और हल्दी स्वाद अनुसार हम इसमें मिक्स करेंगे। दही और बेसन, नमक, हल्दी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। पानी हमें इतना डालना है, जैसे हमने बेसन लगभग पचास ग्राम लिया है, तो हम उसका कम से कम छः से सात गुना इसमें पानी ऐड करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करके अब हम अपनी आइए कढ़ी बनाते हैं। यहाँ पर अगर हम दही और बेसन को अच्छे से मिक्स करके फेंटेंगे नहीं, तो जब हम कढ़ाई में दही और बेसन को अगर डायरेक्ट डालते हैं तो कढ़ी हमारी फट सकती है। तो इसलिए ये स्टेप हमें फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है। इस टाइम पे हमें दही और बेसन को बहुत अच्छे से फेंटना है।
हमने वापस वही कढ़ाई ली है, इसमें एक चम्मच जितना तेल हमारा बचा है। अब मैं इसमें एक चम्मच घी ऐड करूंगी। हम यह कढ़ी घी में बनाएंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपको ना पसंद हो तो आप जिस तेल में बनाना चाहें उसमें बना सकते हैं। हमारा तेल घी गर्म हो चुका है। अब यहाँ पर हम आधा चम्मच मेथी डालेंगे और आधा चम्मच ये काली राई है और ये वन फोर्थ चम्मच हींग है। इन सभी चीज़ों को हम एक मिनट के लिए थोड़ा सा इसे सौटे कर लेंगे। मैं यहाँ पर एक चम्मच कटे हुए लहसुन ले रही हूँ और एक चम्मच मैंने ग्रेट किया है अदरक, इसे ले रही हूँ। और इसे हम अच्छे से एकदम थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे। और यहाँ पर मैं तीन चार लाल मिर्च और हरी मिर्च ले रही हूँ और एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज ले रही हूँ, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है। आठ से दस मैं यहाँ पर कड़ी पत्ते ले रही हूँ। और एक चीज़ मैं फ्रेंड इसमें यहाँ पर सहजन डालने जा रही हूँ। मैंने दो बड़े बड़े साइज का मैंने दो सहजन, इसे ड्रम स्टिक भी बोलते हैं, ले लिया है। इसका फ्लेवर कढ़ी में बहुत ही अच्छा लगता है। आप इस तरह से एक बार ज़रूर कढ़ी बनाकर ट्राई करिए फ्रेंड्स। मैंने इसे एक मिनट के लिए भून लिया है। अब ये मैंने दही और जो बेसन मिक्स करके इसका घोल बनाकर रखा है उसे मैं इसमें धीरे धीरे डालकर मिक्स करूँगी। अगर आपको जल्दी है तो कढ़ी को दस से पंद्रह मिनट पर खड़े होकर लगातार चलाते हुए पंद्रह मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाएं। अगर आप धीरे धीरे इसे पकाएंगे तो लगभग ये बीस से पच्चीस मिनट पर एकदम मीडियम फ्लेम पर इसे आप पकाएं। और एक बार आ, बात आपको बहुत ध्यान रखनी है कि जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए तब तक हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। इसे हम चलाते हुए पकाएंगे, नहीं तो कढ़ी हमारी फट सकती है। तो जब तक एक उबाल ना आ जाए तब तक हमें इसे लगातार चलाना है। हमारी कढ़ी में एक उबाला आ गया है। अब इसे हम थोड़ा मीडियम फ्लेम पर करके बीस से पच्चीस मिनट के लिए पका लेंगे। वैसे आप जल्दी भी पका सकते हैं, लेकिन कढ़ी जितना धीरे धीरे पकती है उतना अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। ये हमारी पकते हुए लगभग बीस मिनट हो गए हैं। तब तक आइए हम इसके लिए एक तड़का तैयार करते हैं। तड़का तैयार करने के लिए हम एक पैन लेंगे और उसमें एक चम्मच मैं घी ले रही हूँ। घी हमारा गर्म हो गया है। मैं यहाँ पर थोड़ी सी मेथी दाना डाल रही हूँ और थोड़ी सी राई डाल रही हूँ और थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ। थोड़ा सा अदरक और लहसुन बारीक काट के रखा है, इसे भी। ये दो स्लाइस ही था। और ये आठ पत्ते और एक ये खड़ी लाल मिर्च, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अपनी गैस की फ्लेम को बंद कर लेते हैं। और उधर आइए देखते हैं हमारी कढ़ी भी लगभग तैयार है। हम कढ़ी में अपना तड़का डालते हैं। कढ़ी में हम तड़का को डालते हैं। अब हम अपनी गैस की फ्लेम को बंद करते हैं और इसमें पकौड़े डालते हैं।
आइए इसे अब हम सर्व करते हैं। लीजिए, हमारी कढ़ी बनकर तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म चावल के साथ या रोटी के साथ खाएं और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी कढ़ी कैसी बनी है। अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Cooking with kiran channel को सब्सक्राइब करें। Thank you.